हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। भाइयों, तो आज अपना सेकंड पार्ट स्टार्ट होगा basic electronics, और इसका पार्ट टू आज आ रहा है, जिसमें हम देखेंगे इसके फर्स्ट दो कंपोनेंट के बारे में। तो देखिए, पिछला जो हमारा एपिसोड था, यानी कि जो वीडियो था, उसमें क्या था, हमने कंपोनेंट्स के बारे में डिटेल्स में बात नहीं की थी, सिर्फ कंपोनेंट का नाम बताया था और एक रफली ये बता दिया था कि किस तरह का काम ये करते हैं। तो उसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए हम आगे देखेंगे। आज आज फ्यूज़ को देखेंगे हम और उसी के साथ में resistance को देखेंगे। फ्यूज़ हालांकि बहुत ज़्यादा बताने के लिए कुछ नहीं है फ्यूज़ में, बट resistance का जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि resistance एक ऐसी चीज़ है जो हर circuit में यूज़ होती है। हालांकि फ्यूज़ भी यूज़ होता है, लेकिन बहुतायत या मात्रा में जो यूज़ होता है वो हमारा resistance है। और कई प्रकार के resistance यूज़ होते हैं, कई वाट्स में होते हैं, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। और इसका सीरीज़ में अगर नंबर देखा जाए काउंटिंग में क्रम वाइज, तो फर्स्ट और सेकंड ये नंबर ही आएगा। तो चलिए इसे देख लेते हैं। और जिन लोगों ने ये वाला वीडियो नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन में आई बटन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आई बटन में, वहाँ से जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे का स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है अपना फ्यूज़। तो फ्यूज़ में बहुत ज़्यादा कुछ तो नहीं है, चलिए फिर भी बता देते हैं। तो देखिए, ये है एक ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर की ये है हमारी इनपुट लाइन जो 220 वोल्ट एसी होती है। तो यहाँ इस, इसमें न्यूट्रल तो सीधा चला जाता है और जो हमारा लाइन होता है वो एक फ्यूज़ के थ्रू घूम के ट्रांसफार्मर पर जाता है। जब आ, ये इसलिए ऐसा अरेंजमेंट किया जाता है कि कभी शॉर्ट circuit हो या फिर किसी वजह से कुछ और प्रॉब्लम आती है तो हमारा ये फ्यूज़ उड़ जाए और ट्रांसफार्मर बर्न आउट होने से बच जाए। तो उसको सेफ्टी के हिसाब से देखा जाए तो ये यहाँ लगाया जाता है। इसलिए आगे देखते हैं। देखिए, सेकंड ड्राइंग में इसकी में देखते हैं तो क्या है, एक फ्यूज़ डीसी पे भी यूज़ करते हैं हम। तो क्या होता है, पहला एसी सेक्शन में यूज़ कर लेते हैं और दूसरा वाला डीसी सेक्शन में आप यूज़ कर सकते हैं। कैपेसिटर के बाद यूज़ करें, अगर कैपेसिटर से पहले आप इसे यूज़ कर लेंगे यहाँ पे तो क्या होगा कि कैपेसिटर बहुत ज़्यादा ड्रॉ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को स्टार्टिंग में, तो ये फ्यूज़ ही उड़ाते रहेंगे, <laughs> आप परेशान हो जाओगे। इसलिए कैपेसिटर के बाद इसे यूज़ करें। ये बहुत ही यूज़फुल जानकारी है और हर कोई बताता भी नहीं है, तो मैं यहाँ बता दे रहा हूँ, कोई बात नहीं है। और आगे देखते हैं इसमें क्या है। हाँ, ये एक ahuja के लिए मैंने circuit बनाया था कि dual supply जो ट्रांसफार्मर होते हैं उनसे सिंगल सप्लाई हम कैसे बनाएं। तो एक वीडियो था, इसका लिंक भी मैं आई बटन में कोशिश करूँगा देने की, और आप चाहें जिसे देखना हो, जिन्होंने नहीं देखा हो, जो नए आते हैं चैनल पे वो लोग देख सकते हैं। हालांकि ये basic electronics का है, <laughs> इसमें circuit कोई डिज़ाइन नहीं किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। देखिए resistance के बारे में हम देखेंगे तो यहाँ एक resistance है और इसी के बारे में आगे डिटेल्स देखेंगे। देखिए कोई circuit ले लीजिए, अब ये circuit तो एक ड्राइवर बोर्ड है हालांकि, लेकिन circuit कोई सा भी हो कंपोनेंट सेम ही यूज़ होते हैं और वर्किंग उनकी भी सेम ही होती है। तो यहाँ देख लीजिए, देखिए resistance यहाँ लगी हुई है, प्रीसेट लगा हुआ है, कैपेसिटर लगे हुए हैं, ट्रांजिस्टर लगे हैं, यहाँ एक रेगुलेटिंग आईसी है, ट्रांजिस्टर हैं और पीएफ लगे हुए हैं। और resistance देखिए छोटे बड़े लगे हैं, यहाँ कुछ बड़े हैं, ये छोटे हैं, ये और बड़े लगे हुए हैं। तो ये इन सब पे हम आज डिस्कस करेंगे और बताएंगे कैसा क्या है। प्रैक्टिकल वीडियो तो नहीं है इसमें कोई, क्योंकि ज़रूरत नहीं थी अभी बताने की, कभी ज़रूरत होगी तो आगे बताएंगे। तो यहाँ सिर्फ हम थियोरेटिकल और थोड़ा समझने के हिसाब से देखेंगे। होता क्या है कि कई बार हमें जो सिखाया जाता है किताबों में वो जनरली बहुत ही ज़्यादा ही क्रिटिकल टाइप का लगता है हमें समझने में, तो सिर के थोड़ा ऊपर से चला जाता है, समझ नहीं आता। तो मैं यहाँ कोशिश करूँगा आसान से आसान तरीका में आप लोग समझ सकें। तो चलिए types of resistance पे चलते हैं। तो देखिए टाइप ऑफ resistance में क्या है, देखिए दो तरह के resistance होते हैं हमारे, एक तो लीनियर टाइप के होते हैं और एक नॉन लीनियर टाइप के होते हैं। तो ये फर्स्ट एक तरफ हमने लीनियर लिख दिया और दूसरी तरफ नॉन लीनियर, ये इस तरह से हो जाते हैं। अब नॉन लीनियर में तो ज़्यादा कोई है नहीं कुछ, लीनियर में हमारे दो पार्ट और हैं तो वो देख लेते हैं। एक तो हमारा होता है फिक्स्ड और एक होता है वेरिएबल। तो ये यहाँ लिख देते हैं। अब देखिए ये है क्या वो थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि यहीं से अगर आप बेसिक कंप्लीट करके चलेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी आगे किसी भी circuit में। तो एक समझने का तरीका है, वो आप अगर क्लियर कर लेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। रटने से चीज़ें क्या होती हैं, थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भरी हो जाती हैं, तो समझना ज़्यादा बेहतर रहता है। तो आप कोशिश किया करें कि उसका कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करें कि कॉन्सेप्ट किस तरह से ये काम कर रहा है और इसके पीछे क्या तरीका लगाया गया है, ठीक है। तो लीनियर में ये है फिक्स्ड। फिक्स्ड मतलब उस तरह की resistance है जिनका किसी भी पर मतलब वोल्टेज और टेम्परेचर पे बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता और ये एक तरह से फिक्स्ड वैल्यू में आती हैं resistance, वो होती हैं हमारी। वेरिएबल, वेरिएबल टाइप की resistance वो होती हैं जिनका हम अपने मर्जी के हिसाब से घुमा के आगे पीछे करके उसका वैल्यू चेंज कर सकते हैं resistance का। अब नॉन लीनियर में जो आता है वो क्या है, तो देखिए ये उस तरह की रेजिस्टेंसें होती हैं जिनका टेम्परेचर के हिसाब से resistance वैल्यू चेंज होती रहती है और ये फिक्स्ड नहीं होती, वोल्टेज और टेम्परेचर के हिसाब से वेरी करती रहती है। तो इनके डिटेल्स हम आगे देखेंगे, उससे आगे देख लेते हैं हम आगे क्या दिया है वीडियो में। तो देखिए हम पहले लीनियर में चलते हैं और इसके दो पार्ट हमने जो बताए थे फिक्स्ड। तो फिक्स्ड में क्या है, देखिए एक यहाँ resistance है, हम ज़्यादातर कैलकुलेशन जो करेंगे तो वो हंड्रेड ओम पे ही लेके चलेंगे ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना हो और समझने में भी आसानी हो। तो देखिए ये क्वार्टर वॉट का resistance है, हंड्रेड ओम वैल्यू है इसकी, और ये भी हंड्रेड ओम की है एक resistance, और इसके बाद में ये भी हंड्रेड का है और लास्ट वाला है ये भी हंड्रेड का है। अब थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो गया होगा कि ये सब हंड्रेड के हैं तो अलग-अलग तरीके के क्यों दिख रहे हैं। तो देखिए ये क्वार्टर वॉट का है और जहाँ हमें सबसे कम पावर की ज़रूरत होती है वहाँ हम क्वार्टर वॉट का resistance यूज़ करते हैं। वन वॉट और टू वॉट के resistance आपको इस तरह से देखने में मिलेंगे। ये फ्यूजेबल भी होते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। और फाइव वॉट के resistance हैं वो आपको वायर बाउंड में मिल सकते हैं या फिर सीमेंटेड ये किए हुए होते हैं, इस तरह के मिल सकते हैं। और फाइव वॉट ये दिखाया है मैंने, बाकी जो बड़े resistance होते हैं वो इस तरह के मिलते रहते हैं। यानी कि ये कार्बन के हैं, अपने कार्बन resistance है ये, यही जहाँ तक टू what तक आता है, इसमें भी फ्यूजेबल और ये फ्यूजेबल होता है। वायर बॉन्ड हमारा फ्यूजेबल नहीं होता और ये सीमेंट वाला ये फ्यूजेबल होता है। तो इस तरह से ये resistance के प्रकार हैं। और ये वॉट वाली जो कंडीशन है वो आपको फिजिकली देखने में ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। आप और वॉट कैसे डिसाइड करते हैं तो वो आपको वहाँ देखना पड़ेगा, क्योंकि एक इनकी लेंथ होती है उसको और इसकी मोटाई के हिसाब से पता किया जाता है। तो बहुत ज़्यादा डिटेल डीप हो जाएगा वो, तो <laughs> ज़्यादा ज़रूरत नहीं है डीप जाने की। आप दुकानदार से किसी से भी मांगेंगे कि हमें वन what या टू what जितने वैल्यू की resistance होगी वो आपको दे देगा। तो फिक्स्ड resistance का ये यहाँ पे चैप्टर इसका क्लोज हो गया इस तरह इस तरह से। और यहाँ मैंने ये ब्रैकेट भी इसका स्क्वायर में बना दिया है बॉक्स कि ये यहाँ कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं <clears throat> वेरिएबल टाइप के। तो देखिए वेरिएबल टाइप में क्या होता है, आपने ट्रिम पॉट टाइप के प्रीसेट देखे होंगे, ये तीन पिन वाले होते हैं। चलिए एक और दिखा देते हैं। तो इस तरह का देख लीजिए, इसके ऊपर होता है नोब, जो हम स्क्रू ड्राइवर या लाइनर की मदद से इसे सेट करते हैं। इस पे भी ऊपर दिया हुआ है। चलिए और दिखा देते हैं। ये प्रीसेट तो आपने देखा ही होगा इस तरह से। तो ये भी एक वेरिएबल resistance में ही आएगा। और लास्ट में ये दिखा देते हैं आपको, आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। तो ये प्रीसेट भी है। देखिए सब में तीनों तीन तीन पिनें दी हुई हैं यहाँ पे, इसमें भी तीन है और इसमें भी तीन है, यानी कि चारों में तीन तीन पिन दी हुई हैं। तो ये वेरिएबल टाइप के हैं, यानी आप अगर मूव करेंगे तो इनकी resistance वैल्यू चेंज हो जाएगी। ये भी नहीं समझ में आ रहे होंगे तो एक और तरीका है, चलिए वो भी समझा देते हैं। तो देखिए ये तो आपने देखा ही होगा, tone control सिक्स पिन, तीन इधर और तीन इधर, तो ये सिक्स पिन हो गया, थ्री प्लस थ्री, ठीक है। अब और क्लियर कर देते हैं, तो चलिए सिंगल पे आ जाते हैं। ये तो अच्छे से देखा ही होगा आपने। तो वन टू थ्री ये हम लोग कई circuit बना चुके हैं, उनमें यूज़ भी कर चुके हैं। तो ये tone control है हमारे, जो वॉल्यूम के लिए, बेस के लिए, ट्रेबल के लिए यूज़ करते हैं। तो ये वेरिएबल टाइप की resistance में आते हैं और कुछ नहीं होता ये। तो ये वेरिएबल भी यहाँ ख़त्म होती है, आगे इसे हम बॉक्स में कवर कर देते हैं। चलिए अब नॉन लीनियर में आते हैं। तो देखिए नॉन लीनियर में क्या होता है, एक L D R, light dependent resistor होता है ये। मतलब जितने भी आपने स्ट्रीट लैंप वाले जो ऑटोमेटिक्स देखे होंगे लैंप के, जब भी सूरज की रोशनी रहेगी तो लैंप बंद रहता है और जैसे ही अंधेरा होता है तो ऑन हो जाता है, वहाँ पे आपका एल डी आर ही यूज़ किया जाता है ये। यहाँ मैंने नाम नहीं लिखा है इनका किसी का भी, तो ये एल डी आर होता है। और उसके बाद में आता है एन टी सी। देखिए एक एन टी सी होता है और एक पी टी सी होता है, दो तरह के ये कंपोनेंट होते हैं। और ये होता है नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, मतलब कि जैसे जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये क्या करेगा, इसका resistance कम होता चला जाएगा। और पॉजिटिव का क्या होता है कि जैसे जैसे उसका पीटीसी का टेम्परेचर बढ़ता है तो उसका resistance भी बढ़ता चला जाता है। ये दोनों का डिफरेंस है थोड़ा सा, और काम वही तरीका है कि resistance को वेरी करना। तो ये हो गए आपके नॉन लीनियर टाइप के, ठीक है। तो ये क्योंकि इनकी वैल्यू जो है वो टेम्परेचर और वोल्टेज के हिसाब से चेंज हो जाती है। और भी इसमें कई एक तरह के भी और कंपोनेंट आते हैं, आप कमेंट में बताएँ तो हम उनके बारे में भी आगे बात कर लेंगे। हालांकि ये तो स्टार्टिंग सेशन है तो इसमें बहुत ज़्यादा कवर नहीं किया। ये कंपोनेंट आपको ऑडियो सिस्टम्स में या फिर टीवी के या फिर एस एम पी एस, जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स होते हैं हमारे, वहाँ सब में दिख जाएंगे कहीं ना कहीं। इनको मिलाकर ही एक circuit बनता है। तो इसे भी कवर कर देता हूँ बॉक्स में। आगे थोड़ा सा और क्लियर कर लेते हैं कि resistance जो होते हैं हमारे, तो देखिए ये एक हंड्रेड ओम का resistance है। और इसमें होता क्या है कि ये आपको दिखेगा तो कुछ पट्टियाँ दी हुई होती हैं और इसे हम कैलकुलेट कैसे करते हैं वो एक बार समझ लेते हैं। तो देखिए इस तरह से ये मैंने डिज़ाइन किया हुआ resistance है जो कि हंड्रेड ओम का है। तो यहाँ ब्राउन, ब्लैक, ब्राउन और फिर यहाँ गोल्डन है, ठीक है। चलिए एक लिस्ट ही ले लेते हैं। देखिए ये लिस्ट है हमारी, तो इसकी जो पहली डिजिट होती है, यानी कि ये मान लीजिए पहले डिजिट, तो ये भी आपकी सेम लिखी जाएगी, दूसरी वाली डिजिट है वो भी सेम लिखी जाएगी, जितने नंबर पे कलर होगा उतना। तीसरी वाली हो, तीसरी वाली जो होगी हमारी वो मल्टीप्लाई किया जाएगा। यहाँ मल्टीप्लाई इंटू टेन लिखा हुआ है, यानी कि टेन की पावर जो लिखी हुई है उतने से मल्टीप्लाई की जाएगा। तो मल्टीप्लाई करने के बाद में लास्ट की जो डिजिट होती है हमारी वो टोलरेंस होती है। तो अगर गोल्ड है तो फाइव परसेंट टोलरेंस है आपका, अगर सिल्वर है तो टेन परसेंट टोलरेंस रहेगा उस पर। तो सिल्वर तो बहुत ही कम देखने को मिलती है, हम लोग जो यूज़ करते हैं वो गोल्ड यानी कि टेन परसेंट वाली यूज़ करते हैं। तो यहाँ देख लीजिए ये हमने जो किया है इस तरह से, तो इसमें क्या है कि हम कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो देखिए ये पहली वाली जो हमारी पट्टी रहेगी, एक बार देख लेते हैं। तो पहली वाली पट्टी है तो ये ब्राउन है, तो यहाँ ब्राउन देख लीजिए, तो फर्स्ट डिजिट हमारी जो है वो ब्राउन, तो हमने वन लिख दिया। अब सेकंड वाली डिजिट है वो है ज़ीरो, तो क्योंकि ब्लैक है, ब्लैक ज़ीरो डिजिट है, आप फर्स्ट पे हो चाहे सेकंड पे हो उसे हम ज़ीरो ही लिखेंगे, तो हमारी सेकंड पे थी या उसके सामने ज़ीरो लिख दिया। अब लास्ट वाली फिर हमारी वही है, तो अब तीसरी है लेकिन, तो तीसरी वाली मल्टीप्लाई किया जाएगा, तो इसे हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखिए मल्टीप्लाई किया हमने इसे टेन से, क्योंकि ब्राउन है हमारी तो यहाँ इंटू टेन किया गया है। तो ये अब टेन इंटू टेन करेंगे तो हंड्रेड ओम आ जाएगा। ये ओम की वैल्यू आपका निकालने के लिए है। और ये तीन हमारी जो स्ट्रिप्स होती हैं, पट्टी होती हैं, धारियाँ होती हैं, वो कैलकुलेट करती हैं इसकी वैल्यू। और जो लास्ट वाली होती है गोल्डन या सिल्वर, वो इसकी टोलरेंस करती है। अब टोलरेंस होता क्या है वो एक बार और समझ लेते हैं। समझिए कि आपका resistance है हंड्रेड ओम का, अगर इसकी फाइव परसेंट टोलरेंस है तो क्या होगा कि नाइन्टी फाइव और वन हंड्रेड फाइव के बीच में इसकी कोई भी वैल्यू हो सकती है। ये होता है आपका फाइव परसेंट टोलरेंस, मतलब प्लस या माइनस, या तो पाँच इसकी वैल्यू ऊपर जाएगी परसेंट में और पाँच परसेंट नीचे भी हो सकती है। तो उसके आसपास वैल्यू होती है, फिक्स नहीं हो सकती। वन परसेंट टोलरेंस में लेंगे आप तो एक परसेंट का टोलरेंस ऊपर नीचे मिलेगा आपको। चलिए एक तरीका और है उसे और देख लेते हैं। अब ये ओम में हो गया। अब क्या होता है, छोटी वैल्यू जो होती है हमारी वो किस तरह से कैलकुलेट की जाती है, वो थोड़ा सा डिफरेंस है। तो इस डिफरेंट को हम देख लेते हैं कि क्या किस तरह से डिफरेंस रहता है इसमें। तो देखिए पहली पट्टी है हमारी, वो हमने लिख ली यहाँ पे वन, और दूसरी है और देखिए यहाँ ग्रीन है तो फाइव पे, तो फाइव हम लिख देंगे, ठीक है। सॉरी यहाँ कुछ गलत हो गया है ये, और इसको हम देखते हैं एक बार। तो यहाँ देख लीजिए, मैं दोबारा से एक बार करके दिखा देता हूँ। यहाँ फाइव होना चाहिए हमारा, तो देखिए ये फाइव है तो वन और इधर फाइव। तीसरी स्ट्रिप जो है हमारी पट्टी वो गोल्डन है यहाँ पे, तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे गोल्डन पे, जैसा कि वन है माइनस, तो हम इसे डिवाइड कर देंगे टेन से।
तो इस हिसाब से आपका 1.5 यानी वन ई फाइव आ जाएगा कैलकुलेशन में। अब चलिए एक और देख लेते हैं कि ये ओम्स की वैल्यू तो हमने कैलकुलेट कर ली है यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि के में जो वैल्यू आती है उसको किस तरह से देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए वन के हमने यहाँ लिया है इसलिए कि आपको आसानी से समझ आ जाए, ठीक है। तो पहली स्ट्रिप है हमारी, उसी हिसाब से लिख लेते हैं यहाँ पे। देखिए वन और दूसरी जो है वो ज़ीरो, क्योंकि देखिए पहली ब्राउन है तो हमने सीधे ब्राउन यहाँ लिख दिया है, और दूसरी ब्लैक है तो उसका ज़ीरो ले लिया है दूसरी डिजिट। अब तीसरी हमारा मल्टीप्लायर होता है तो टेन पे टू पावर है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे टू और ज़ीरोज़ ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से कर लेते हैं। अब क्या है, ये वन थाउजेंड हो जाता है, तो किलो की वैल्यू जो हमारी होती है वो थाउजेंड के बराबर ही होती है इक्वल। तो इसे अगर हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो वन ही रह जाएगा। इस हिसाब से ये वन के की resistance बन जाती है इस तरह से यहाँ पे। तो ये वीडियो था आज का, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। और जो नए सब्सक्राइबर हैं, सॉरी जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और जो लोग दिल से चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं उनका धन्यवाद, उनके लिए ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे। तो चलिए ये आज का वीडियो था, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।